चर्चा में और चर्चा को खास बनाने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में है Dr. Satish Shukla. चर्चा कर रहे हैं होम्योपैथिक पद्धति के बारे में, किस तरीके से ये दवाएं काम करती हैं, किन किन बीमारियों में आपको ये सहायता कर सकती हैं, कौन सी कौन सी बीमारियां इन दवाओं से ठीक हो सकती हैं, इन सब के बारे में चर्चा कर रहे हैं। जैसे कि डॉक्टर, हम ब्रेक पर जाने से पहले चर्चा कर रहे थे इनके जो साइड इफेक्ट्स होते हैं इनके बारे में, तो आपने बताया कि चिकित्सक के परामर्श के बिना ये दवाएँ कई बार नुकसान भी कर सकती हैं। तो वहीं अगर हम बात करते हैं किसी का लंबा ट्रीटमेंट चल रहा है तो उसको डॉक्टर सलाह देते हैं समय समय पर आप उनसे मिलते रहें, लेकिन कई बार लोग दवाएं खाते रहते हैं, उन्हें ज़रा फ़ायदा होता है तो वो नहीं आते हैं।
हम्म।
उस स्थिति में पेशेंट को ये चीज़ें समझना कितना ज़रूरी हो जाता है कि ये आगे चलकर हार्मफुल भी हो सकती है उनके लिए।
ये बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि अगर आप किसी चीज से ठीक हो रहे हैं, मतलब होम्योपैथी दवा आपने ली, आपको आराम हुआ और आप लग रहा है कि आप मैं पहले से बहुत बेहतर हूँ, मतलब 70-80% बेहतर हूँ, तो पेशेंट को लगता है कि अब डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है अब तो मैं इसी दवा को खाता रहूंगा और ठीक हो जाऊंगा। लेकिन वो ये भूल जाता है कि डॉक्टर को उसके बाद दवा चेंज करनी होती है। जैसे कि मैंने पहले ही बोला था आपसे कि 5000 दवाएं, कम से कम 5000 दवाएं तो है ही हैं, तो उन 5000 दवाओं में से वो डॉक्टर आपको सेलेक्ट करके देगा मेडिसिन। बेसिकली उसने वो दवा दी जब आपका वो फेज था, मतलब जिस चीज के लिए आप आए थे वो फेज था, लेकिन अभी कुछ चेंज हुआ आपके अंदर, तो उस चेंज को सही करने के लिए उसको दूसरी दवा देनी पड़ेगी। आप रेगुलर एक ही दवा खाते जाएंगे खाते जाएंगे तो वो दवा काम ही नहीं करेगी फिर एक समय के बाद।
जी, और कई बार ऐसा भी होता है कि कई पेशेंट कुछ टाइम दवा खाने के बाद बीच में छोड़ देते हैं, फिर खाना शुरू कर देते हैं, तो इनसे भी क्या कोई प्रभाव पड़ता है बीमारियों पर?
यस, फर्क पड़ता है, क्योंकि पहले क्या था आपका पिक्चर और बाद में क्या पिक्चर बना, तो ये डॉक्टर के लिए फिर बड़ा कंफ्यूजिंग हो जाता है उस वक्त कि अब मुझे इसके लिए क्या करना चाहिए, फिर मुझे दवा दोबारा से मेहनत करनी पड़ेगी, उतनी ही मेहनत फिर करनी पड़ेगी दवा निकालने के लिए।
जी जी।
जब आप रेगुलर बेसिस में हैं, आपको लगता है कि मैं 80-90% ठीक हूं, जब तक आपसे डॉक्टर नहीं कहता है कि नहीं भाई now you are fit, मतलब आप बिल्कुल ठीक हैं, तब आप दवा को बंद करिए, तो दैट्स मच बेटर.
जी। जी, और कहीं ना कहीं अगर ये देखिए कि थोड़ा सा ज़्यादा टाइम हो जाता है तो पेशेंट को लगने लगता है कि डॉक्टर तो फालतू में दवाएं चला रहे हैं, ऐसे तो हम ठीक हैं अभी।
हाँ, ये भी लगता है, यस, ये बिल्कुल सही बात है कि पेशेंट्स को लगता है कि भाई अब मुझे छः महीने हो गए यहाँ खाते हुए और अभी तक मेरा बस 80-90% ठीक है, 10% रह गया, ये अपने आप ठीक हो जाएगा। ऐसा नहीं है, वो डॉक्टर को मालूम है क्योंकि आपकी बीमारी आप 15 साल से झेल रहे हैं, जिस चीज़ से 15 साल से जूझ रहे हैं, और आप छः महीने तक आप और एक महीने और ले लेंगे उसके बाद तो आप बिल्कुल फिट हैं।
जी, और उसके बाद ये संभावना भी कम हो जाती होंगी कि उसे भविष्य में ये बीमारी दोबारा हो।
वो तो होम्योपैथी से ये तो कंफर्म बात है कि सेम डिजीज बहुत कम रिकर करती है, मतलब जिस बीमारी का आपने इलाज होम्योपैथी से कराया है और अगर वो सही हुई है तो फिर वो दोबारा बहुत कम चांसेस होते हैं, मतलब 10 टू 20% चांसेस होते हैं कि वो वापस आएगी।
जी, तो वहीं कुछ बीमारियों की अगर हम बात करें तो ज़्यादातर किन-किन बीमारियों में ज़्यादा इफेक्टिव है ये होम्योपैथिक की पद्धति?
होम्योपैथी बेसिकली देखिए, there is to sciences, दो साइंस है मेडिकल साइंस के अंदर, एक मेडिसिन और एक surgery. Surgery is different branch. Surgery में आपको काट छांट ये सब करना पड़ेगा, मतलब जहां ऑर्गन के लिए कोई प्रॉब्लम है तो वो आपको सर्जरी के लिए जाना ही पड़ेगा, जो सर्जिकल है वो सर्जिकल है। बट जो मेडिकल है, मेडिसिन के थ्रू है, तो मेडिसिन के थ्रू होम्योपैथी में एज सच कोई डिजीज नहीं है जिसके लिए मेडिसिन ना हो।
It Cures, मैंने जैसे पहले ही बोला था कि सर्दी जुकाम खांसी से लेके कैंसर, डायबिटीज, अस्थमा, जो भी आप एलर्जी जिस चीज के लिए भी सोचें, होम्योपैथी कारगर है।
ji. जी बिल्कुल। तो दर्शकों, अ, ऐसा नहीं है कि होम्योपैथिक जो पद्धति है वो आपको अ, कम अ, फ़ायदा पहुंचाती है या यूँ कहें कि उसमें ज़्यादा समय लगता है, ये सिर्फ एक भ्रांति है। और बीते सालों की अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं लोगों को इस चीज़ के बारे में अवेयरनेस आई है और आज लोग सभी पद्धतियों का उतना ही इम्पोर्टेंस दे रहे हैं उन पद्धतियों को जितना कि पहले वो उन चीज़ों के बारे में नहीं जानते थे शायद, या यूँ कहें कि अपनी जो संस्कृति थी उसकी ओर वापस लौट रहे हैं। कहीं ना कहीं जो साइड इफेक्ट्स थे वो इतने ज़्यादा बढ़े कि अब उन्हें ये चीज़ें समझ आने लगी हैं कि कहीं ना कहीं आगे चलकर और भी परेशानियां बढ़ेंगी। उससे बेहतर है कि आप समय रहते सचेत हो जाएं और जो बीमारियां हैं उनके लिए वो ट्रीटमेंट अपनाएं जो कि आगे चलकर आपको परेशान ना करें। डॉक्टर, अगर हम बात करते हैं बच्चों की, तो होम्योपैथिक को कहीं ना कहीं माना जाता है कि बच्चों के लिए ईजी रहता है उन दवाओं को देना और कहीं ना कहीं वो ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं, ये इस बात में कितनी सच्चाई है?
यस, बिल्कुल, ये बिल्कुल फैक्ट है। और बच्चों के रिगार्डिंग अगर मैं एक चीज़ और बताना चाहता हूँ होम्योपैथी की, that is the beauty of the homeopathy, कि डीफ एंड डम बच्चे जो होते हैं, ऑटिज्म वाले जो बच्चे होते हैं, जो बोल नहीं सकते हैं या सुन नहीं सकते हैं, या फिर जिनके माइलस्टोन्स डिले होते हैं, मतलब चलना देर में सीख रहा है या बोलना देर में सीख रहा है या दांत देर में निकल रहे हैं, उसके लिए होम्योपैथी मतलब एक मिरेकल की तरह काम करती है। मतलब it works as a miraculous work. और मैं इसके ढेरों एग्जाम्पल दे सकता हूँ, like I have hundred of cases, hundred of cases I have कि जिनको मैंने सही किया है या हमारे यहाँ जिन्होंने ट्रीटमेंट लिया है वो ठीक हुए हैं।
जी
मतलब जो बच्चा चल नहीं सकता है, चार साल का हो गया है, पैरों से बिल्कुल लाचार है, तो वो वॉक करके मतलब अपने पैरों पे खड़ा होकर चल पा रहा है। जो बोल नहीं सकता है, सुन नहीं सकता है, तो वो सुन सकता है, बोल सकता है। तो ये this is the beauty of the homeopathy कि ये कितनी क्रोनिक डिजीज है कि और कहीं इसका ट्रीटमेंट है ही नहीं है।
बिल्कुल।
तो होम्योपैथी वर्क्स फ्रॉम, वही मैं फिर कहूंगा कि सर्दी जुकाम खांसी बुखार बच्चों में ये तुरंत कारगर है। इसके लिए आपको अपने बच्चे को नेबुलाइज नहीं करना है या फिर पेनफुल ट्रीटमेंट्स नहीं देने हैं कि बच्चे का मुंह पकड़ के जबरदस्ती दवा नहीं घुसानी है या टैबलेट को पीस के या इंजेक्शन नहीं लगवाना है।
बच्चे आसानी से बच्चों को दिया जाता है।
होम्योपैथी वर्क्स, यस, बच्चे बहुत आसानी से दवा खाते हैं।
जी, होम्योपैथी में कई बार ऐसा होता है कि बहुत छोटे बच्चे हैं जिन्हें वो गोलियां भी नहीं दी जा सकती हैं, क्या उनके लिए भी अलग तरीके की दवाएं हैं
यस, जिस दिन बच्चा पैदा हुआ है, जैसे नियोनेटल जॉन्डिस एक बीमारी है, बच्चों में पैदा होते ही दिखाई देती है, बच्चा पीला पीला दिखाई देता है, जिसमें कि चौदह से अठारह तक या बीस पच्चीस तक भी हो जाता है कभी कभी।
दिखाई देते हैं?
तो उसमें सीधे मदर मिल्क में हम एक चम्मच मदर मिल्क लेते हैं and two drops of homeopathic medicine that we can give to that child. तो उस बच्चे को दे सकते हैं और वो बच्चा मतलब within four to five days जो जॉन्डिस की बीमारी है उसकी नियोनेटल जॉन्डिस जो है that's cured, मतलब वो ठीक हो जाती है।
जी बिल्कुल। तो डॉक्टर, कोई भी पद्धति हो, कहीं ना कहीं हम देखें दवाओं को जो लेने का तरीका होता है वो लोगों को कम मालूम होता है, या कई बार ऐसा होता है कि टैबलेट्स दी जाती हैं, लोग उनको तोड़ के खाने लगते हैं या पानी में घोल कर लेने लगते हैं। तो एक जो तरीका है वो भी आपका सही होना चाहिए जिस तरीके से आपको बताया गया है। वहीं अगर हम देखें तो होम्योपैथी में जब वो दवाएं दी जाती हैं तो कहा जाता है कि उन्हें वो छोटी सी बॉटल होती है उसके ढक्कन में लेके आपको लेनी है, तो उसका क्या रीज़न है?
उसका रीज़न बेसिकली यही है क्योंकि मेडिसिन जो है वो अडल्ट्रेट ना हो पाए। मतलब कि अगर आप उसे हाथ में लेंगे, अगर आपका हाथ साफ भी है फिर भी उसमें बैक्टीरिया वायरस हो सकते हैं, या फिर आपके हाथ में खुशबू हो सकती है, या फिर कोई ऐसी चीज हो सकती है जिससे कि दवा का प्रभाव कम हो सकता है। इसलिए उसको कहते हैं कि बंद ढक्कन की बोतल से ही उस दवा को लीजिए तो ज्यादा अच्छा है।
नैनो पार्टिकल्स जो हैं वो नहीं हो पाते हैं कई बार।
Yes. लाइक या आपने अगर एक बात छेड़ी है नैनो पार्टिकल की, तो that I will tell you कि अभी हम सिर्फ नैनो तक बात करते हैं। Homeopathy works at ten to the power minus fifteen and we are talking about ten to the power minus nine only at this present. तो हमारे माइक्रोस्कोप्स जो हैं वो देखने के लिए एलिजिबल ही नहीं है अभी, वो साइंस इतनी एडवांस है कि ten to the power minus nine तक का हम देखते हैं। एंड मेडिसिन जो फर्स्ट है वन सी जो स्टार्ट होता है होम्योपैथी का, that is start at ten to the power minus fifteen. तो मतलब अभी हमारी आंखें ही उतनी दूरी नहीं देख सकती हैं जो दवा है वो।
बिल्कुल, और कहीं ना कहीं इसके जो प्रभाव है वो इतने प्रभावशाली हैं कि उसके बारे में लोगों को पता ही नहीं है।
Yes.
और कहीं ना कहीं लोग इस भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं उन चीज़ों के पीछे भाग रहे हैं जो उनको जल्दी रिलीफ देती हैं, या यूँ कहें कि उन्हें पता नहीं है और वो समझते ऐसा है कि उन्हें जल्दी रिलीफ मिलता है।
yes. यस, दैट्स राइट कि एलोपैथी रिलीफ दे रही है, but it's giving temporary relief for a short time, for a short period. But homeopathy, may I tell you कि वो एक लंबे समय के लिए, मतलब आप अगर किसी बीमारी से बहुत दिनों से जूझ रहे हैं तो वो जड़ से ही खत्म करती है। ये जो लोगों में एक मतलब लेमन टाइप में जो बात है कि जड़ से खत्म करने वाली बात है, तो होम्योपैथी किसी भी बीमारी को जड़ से ही खत्म करती है।
जी, तो अगर हम बात कर रहे हैं नए ट्रीटमेंट के बारे में और नई एडवांस टेक्नोलॉजी के बारे में, तो होम्योपैथी में अब जो नई दवाएं हैं वो उनका कितना विस्तार हुआ है और कितनी बड़ी हैं वो दवाएं और ट्रीटमेंट कितने और बेहतर हुए हैं?
अर्लियर इट वॉज लाइक 2500 या 2600 दवाइयां थी, लेकिन पिछले 25-30 सालों में ये 5000 से ऊपर दवाइयां निकल गई हैं। हिंदुस्तान के अंदर ही, मतलब सिर्फ हिंदुस्तान में ही 150 दवाइयां खुद से इन्वेंट की गई हैं होम्योपैथी की। 150 दवाइयां खुद से डिस्कवर करी गई हैं और पोटेंटाइज करके जो कि अभी मार्केट में अवेलेबल हैं और पेशेंट्स पे काम कर रही हैं।
जी। बिल्कुल, तो अगर हम आगरा की बात करते हैं तो आगरा में किन-किन बीमारियों के ट्रीटमेंट अवेलेबल हैं होम्योपैथी द्वारा?
जैसा कि मैंने पहले भी बोला आपसे कि आप किसी भी बीमारी के लिए बेझिझक होकर किसी भी होम्योपैथ को दिखा सकते हैं, अनटिल एंड अनलेस आपकी सारी रिपोर्ट्स, आपकी सारी जांचें आपके साथ होनी चाहिए। आपको अपनी बीमारी के बारे में जितना मालूम है उससे कहीं ज्यादा आपको एक डॉक्टर उसके बारे में बता सकता है।
बिल्कुल, अ, कई बार ऐसा होता है कि पेशेंट को लगता है कि वो बाहर जाकर ट्रीटमेंट कराएंगे तो ज़्यादा बेहतर ट्रीटमेंट मिलेंगे उनको, इसलिए ये सवाल था कि आगरा में कौन से कौन सी बीमारियों के ट्रीटमेंट अवेलेबल हैं ताकि लोगों को ये चीज़ पता चल सके।
आप सर्दी जुकाम खांसी बुखार के लिए बाहर नहीं जाएंगे, वो तो आप अवेलेबल है ही है।
बिल्कुल।
अलॉन्ग विद दैट अगर आपको डायबिटीज, अर्थराइटिस, कैंसर या फिर पीलिया, जॉन्डिस या फिर लिवर डिजीजेस, किडनी डिजीजेस, kidney failure, liver failure, इसके लिए भी होम्योपैथी कारगर है। तो इट्स अवेलेबल इन आगरा, मतलब आगरा में आप इसका ट्रीटमेंट ले सकते हैं।
बिल्कुल। जी, तो डॉक्टर अगर हम पेशेंट की बात करते हैं तो आपके पास डेली बेस पर इतने पेशेंट आते होंगे, इतने तरीके के पेशेंट आते होंगे और उनके जो सवाल हैं वो भी कई तरीके के होते होंगे जिनके जवाब कहीं ना कहीं आप ये सोचते होंगे रोज़ इन पेशेंट को यही बातें बतानी पड़ती हैं और जो अवेयरनेस है उसको आने में अभी टाइम लग रहा है। तो ऐसे पेशेंट के जो सवाल हैं उनके बारे में थोड़ा जानना चाहेंगे जो कि हम अपने कार्यक्रम के माध्यम से उन्हें ये जवाब दे सकें।
एक बहुत बड़ा फैक्ट है regarding homeopathy practice is homeopath के पास कभी भी पेशेंट एडवर्टीजमेंट से नहीं आता है। It comes from patient to patient, it makes a chain, एक चेन बनाता है, वो patient to patient, patient to patient बनती है कि आपने एक पेशेंट ठीक किया, वो दो को बताता है, फिर दो ने चार को, चार से आठ, आठ से सोलह, इस तरीके का एक सीक्वेंस बनता है। तो बेसिकली होम्योपैथी ये नहीं है कि हमने एडवर्टीज कर दिया कि नहीं साहब, your diabetes can be cured, cancer cure किया जा सकता है या बच्चों की ये बीमारियां सही कर सकते हैं, because आप जब रिजल्ट दोगे तो वो उसको बताएगा जाके, तब वो बिलीव करता है कि नहीं I should go, मतलब मुझे जाना चाहिए वहां पर। तो अभी अर्लियर प्रैक्टिस में ये लगता है, वंस you started practising, जब आप फील्ड में आ जाते हो फिर आपके लिए ये क्वेश्चंस नहीं आते, पेशेंट फिर ये नहीं पूछता आपसे कि हम कैसे करेंगे कैसे नहीं करेंगे, क्योंकि वो ऑलरेडी रेफरल से आया होता है, मतलब किसी के द्वारा रिफर्ड फेज में आया है वो।
जी। लेकिन कहीं ना कहीं उनके मन में एक आध सवाल तो ऐसे होते होंगे कि डॉक्टर मुझे ज़्यादा टाइम तो नहीं लगेगा।
हाँ, उस पेशेंट के ज्यादा सवाल होते हैं जो कि बेचारा पहले से झेल रहा है, मतलब 10 साल 12 साल से बीमारियों में, मतलब एक डॉक्टर, दूसरा डॉक्टर, तीसरा, चौथा, पांचवा, मतलब इस तरीके से एक कोकेस सर्कल में फंसा हुआ है वो।
बिल्कुल बिल्कुल। एक परेशान व्यक्ति पूछेगा ही।
यस, कोकस में फंस गया बेचारा वो। यस, वो पूछता ही है कि सर मुझे 10 साल हो गए दवा खाते हुए, अब मैं कब तक खा पाऊंगा दवाई, आप मुझे बताइए। तो ऐसा होता है।
जी जी। तो इससे एक और सवाल मन में आता है कि जो पेशेंट काफ़ी सालों से दवाएं खा रहे हैं, कोई और पद्धति की दवाएं खा रहे हैं, उनमें होम्योपैथी कितनी कारगर है?
होम्योपैथी उनमें भी उतनी ही कारगर है, लेकिन हाँ वो डिफरेंस है जो शुरुआत से होम्योपैथी लेते हैं, means from childhood, early childhood जो होम्योपैथी लेता है उसकी इम्यूनिटी बहुत ज्यादा स्ट्रांग होती है। मतलब इम्यूनिटी स्ट्रांग है तो आप बीमारियों से काफी दूर रहेंगे। अगर इम्यूनिटी स्ट्रांग नहीं है तो आपको हर बीमारी चारों तरफ से घेरेगी। जैसे कि बच्चे बहुत जल्दी जल्दी सर्दी जुकाम होता है, किसी बच्चे को 16-17 साल तक सर्दी जुकाम बना ही रहता है, या फिर बहुत जल्दी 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 सर्दी जुकाम होता है, या दस्त हो जाते हैं, पेट खराब हो जाता है, पेट में दर्द रहता है, तो ये उसकी इम्यूनिटी कम होने की वजह से है। और होम्योपैथी जो बचपन से लेता है तो उसकी इम्यूनिटी इतनी स्ट्रांग होती है कि वो सारी बीमारियों से लड़ सकता है। लेकिन अगर वही किसी दूसरी पद्धति से दवाई खाकर आया है तो उसके लिए ट्रीटमेंट के लिए थोड़ा सा समय लगता है।
जी, कहीं ना कहीं उन दवाओं और केमिकल्स के जो साइड इफेक्ट्स या यूँ कहें जो रिएक्शन ऑलरेडी हो चुके हैं उनको संभालने में भी टाइम लगता है।
यस, केमिकल्स के साइड इफेक्ट्स जो हैं, यस, बिल्कुल सम, समय लगता है।
बिल्कुल। तो अगर हम बात करें बीते कुछ सालों की, 10 सालों की अगर हम बात करते हैं तो आपके अकॉर्डिंग ऐसे कौन से चेंजेस हैं जो लोगों में आए हैं और वो पॉजिटिव चेंजेस हैं या यूँ कहें वो चेंजेस आने और अभी बाकी हैं?
लाइक like, पहले लोग बिलीव ही नहीं करते थे कि होम्योपैथी काम भी करती है, या ये मीठी गोली या ये जो लिक्विड दे देते हैं ये काम भी करता है कि नहीं करता है। लेकिन अभी पेशेंट विश्वास करता है कि नहीं, इट वर्क्स, और उनका जब बुखार सही होता है, सर्दी ठीक होती है, बच्चा ठीक हो जाता है उसका, तो उसको लगता है कि नहीं ये काम करती है और हमें लेनी चाहिए। एंड आज से पंद्रह साल पहले का देखें, और बल्कि twenty years back, twenty years back earlier it was जब कंप्यूटर एरा नहीं था, अभी कंप्यूटर एरा है, तो earlier we have the books, like हमें बीस तीस किताबें अपने पास रखनी पड़ती थी and we have to search for the medicine like that way. Now the latest softwares are there, तो वी हैव द सॉफ्टवेयर्स. तो लाइक जो काम हम घंटों में करते थे that we do in seconds, like मतलब फाइव टेन मिनट्स में हम तुरंत से केस लेके दवा दे सकते हैं।
जी। बिल्कुल, बीमारी का पता लगाना और उसका ट्रीटमेंट भी अब एडवांस हो चुका है कहीं ना कहीं, और जो पेशेंट है उनको ये चीज़ें समझने की ज़रूरत है कि ऐसा नहीं है कि दूसरी पद्धति में अगर उस चीज़ का इलाज है तो होम्योपैथी में उसका इलाज नहीं है।
यस
सभी बीमारियों का इलाज है, बशर्ते आप समय रहते अपने चिकित्सक से परामर्श करें, कंसल्ट करें और उन्हें सारी बातें बताएं। अगर कोई और भी दवा ले रहे हैं तो आप होम्योपैथी चिकित्सक के पास जाते हैं तो वो चीज़ें छिपाने से बेहतर है कि आप उन्हें बताएं, क्योंकि कहीं ना कहीं वो चीज़ें भी इफेक्ट करती हैं।
यस यस एक्चुअली यही होता है कि आप किसी बीमारी के लिए दवा ले रहे हैं, आप जब तक नहीं बताएंगे डॉक्टर को तो वो तब तक समझ ही नहीं पाएगा आपकी चीज़ों को।
बिल्कुल।
तो जैसे कि आपने शुरुआत में एक प्रश्न किया था मुझसे कि तनाव के लिए, सैडनेस के लिए या फिर एंजाइटी के लिए जो पेशेंट्स बहुत ज़्यादा एंग्शियस रह रहे हैं आजकल या तनावग्रस्त रह रहा है व्यक्ति, तो उसके लिए एंटी डिप्रेसेंट्स शुरू करते हैं। एलोपैथी में एंटी डिप्रेसेंट्स दिए जाते हैं एंड दैट्स रेगुलर बेसिस पे चलते हैं। अगर पेशेंट कोई उनको ले रहा है तो हम उनको एक साथ बंद नहीं कर सकते, we have to taper them.
जी।
मतलब अगर सौ की ले रहा है तो फिर पचहत्तर, फिर पचास, फिर पच्चीस, इस तरीके से करना पड़ता है। तो अनटिल एंड अनलेस पेशेंट नहीं बताएगा तो डॉक्टर को मालूम ही नहीं पड़ेगा।
जी। डॉक्टर, कई बार ऐसा भी होता है जैसे कि हम मेंटल कंडीशंस की बात कर रहे थे, मेंटल प्रॉब्लम जब लोगों को होती है तो वो बताने में कहीं ना कहीं झिझकते हैं, उन्हें ऐसा लगता है कि लोग उन्हें मेंटल घोषित ना कर दें या दूसरी नज़र से ना,
हाँ बिल्कुल, यस बिल्कुल लगता है, यस पागल घोषित ना कर दें या फिर मुझे पागल वाले डॉक्टर के पास ना लेकर जाएं, साइकेट्रिस्ट के, यस यस लोगों के अंदर रहता है, बिकॉज समाज से लोग कट जाते हैं।
साइकेट्रिस्ट का बड़ा खौफ रहता है लोगों में।
बेसिकली लोगों को लगता है कि ये व्यक्ति हमारे लिए ठीक नहीं है, लेकिन मैं यहां से बोलना चाहूंगा कि ऐसा नहीं है, वो व्यक्ति आपकी तरह ही नॉर्मल है, वो एबनॉर्मल नहीं है। जैसे कि आपका हाथ कट गया या आपका हाथ फ्रैक्चर हो गया, आपने प्लास्टर लगाया, तीन महीने तक प्लास्टर लगाया, तो आप उस हाथ से काम नहीं ले पा रहे हैं, लेकिन तीन महीने बाद उस हाथ से दोबारा काम ले सकते हैं। सेम मेंटल डिजीजेस के साथ भी है, वो बीमारियां क्योरेबल हैं, वो पेशेंट तीन से छह महीने में ठीक हो जाता है, उसके बाद वो आप जैसा ही है।
बिल्कुल। तो दर्शकों, आज के हमारे इस एपिसोड में हमने चर्चा की है किस तरीके से होम्योपैथी दवाएं आपको फ़ायदा पहुंचा सकती हैं, सभी बीमारियों में ये कारगर हैं और ये सभी जो महत्वपूर्ण जानकारियां डॉक्टर द्वारा आपको दी गई हैं, इन सभी जानकारियों के लिए हम डॉक्टर का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं।
Thank you.
तो बस आपसे यही अपील है कि अगर आपको कोई भी परेशानी है तो ऐसा नहीं है कि आप उसको लेकर बैठे रहें या उसका गंभीर होने का इंतज़ार करें। अगर आपको कोई भी सिम्टम दिखाई देता है तो तुरंत अपने चिकित्सक से परामर्श करिए और उसको जल्द से जल्द ठीक कराएं। अगले एपिसोड में फिर हाजिर होंगे एक नए विषय और विशेषज्ञ के साथ। तब तक हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।